नाम पर भारतीयों को जंग में धकेलने के मामले में CBI ने एक रूसी महिला को भी आरोपी बनाया। जांच एजेंसियों से जुड़े सूत्रों ने दावा किया कि उस महिला ने भारत से भेजे गए कई लोगों को जबरन Ukraine के खिलाफ जंग में उतार दिया। और इस बात के सबूत रहे वो वीडियो जो बीते कुछ दिनों में जंग के मैदान से सामने आए। उनमें कई भारतीय रूसी सेना की वर्दी में नजर आए। उन्होंने आरोप लगाया कि रूस में अच्छी नौकरी दिलाने का झांसा देकर उन्हें जंग में झोंक दिया गया। इस तरह के वीडियो आने के बाद जंग में फंसे भारतीयों को निकालने की मांग तेज हो गई। केंद्रीय जांच एजेंसी CBI ने इस मामले में ताबड़तोड़ एक्शन लेते हुए एक रोज पहले देश के सात शहरों में दस से ज्यादा जगहों पर छापे मारे। ये छापेमारी दिल्ली, मुंबई, अंबाला, चंडीगढ़ और चेन्नई जैसे शहरों में की गई। दावा किया गया कि इस कार्रवाई में CBI ने पचास लाख से ज्यादा कैश, कई दस्तावेज, लैपटॉप और मोबाइल फोन भी जब्त किए।
यही नहीं, सूत्रों के मुताबिक CBI चेन्नई की उस महिला तक भी पहुंच गई जिस पर लोगों को रूस भेजने के लिए एजेंटों की मदद करने के आरोप लगे।
इसके अलावा भी CBI ने कई संदिग्धों को हिरासत में लेकर उनसे पूछताछ शुरू कर दी। सूत्रों के मुताबिक इसी पूछताछ में रूस की उस महिला का भी नाम सामने आया। आरोप लगा कि भारत से जिन लोगों को नौकरी का लालच देकर रूस भेजा गया, उनके पासपोर्ट रूस की उस नागरिक ने छीन लिए और महज पंद्रह दिन की ट्रेनिंग के बाद उन्हें रूस की सेना में शामिल कर जंग के मैदान में उतार दिया गया। सूत्रों के मुताबिक रूस में अच्छा काम दिलाने के नाम पर धोखा करने वाले नेटवर्क से जुड़े आरोपियों ने दो सौ से ज्यादा लोगों को अपना शिकार बनाया और रूस पहुंचने के कुछ दिन बाद ही उन्हें Ukraine के खिलाफ भीषण लड़ाई में उतार दिया गया। हालांकि जंग की आग में कितने भारतीयों को झोंका गया, इसकी जांच तेज कर दी गई। इसी बीच विदेश मंत्रालय ने भी भारतीय नागरिकों की सुरक्षा को लेकर रूस पर दबाव बनाना शुरू कर दिया।
ये मसला हम लोग रशियन सरकार के साथ, वहाँ के अथॉरिटीज़ के साथ बहुत कस के पूरे दबाव के साथ हम लोगों ने लिया है।
विदेश मंत्रालय की ओर से बताया गया कि रूस में फंसे भारतीयों को वापस लाने की तैयारियां तेज कर दी गईं। इसके साथ ही भरोसा दिया गया कि जिन लोगों ने झूठ बोलकर उन्हें रूस भेजा था, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। उधर खबर है कि पाकिस्तान के क्रिकेट खिलाड़ियों को अब वहां की सेना ट्रेनिंग देगी। खबर।